हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल मुफ्त शिक्षा पर। आज हम जानेंगे 28 अक्टूबर के करंट अफेयर्स। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर को लेज ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर यानी कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद क्रिकेट की वैश्विक शासी निकाय है। इसकी स्थापना 1909 में ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और दक्षिण अफ्रीका के प्रतिनिधियों द्वारा इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस के रूप में की गई थी। 1965 में इसका नाम बदलकर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट सम्मेलन कर दिया गया। उन्नीस सौ सतासी में इसका वर्तमान नाम मिला। आईसीसी का मुख्यालय दुबई, संयुक्त अरब अमीरात में है। तो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर का मतलब पता चला। आप चलेंगे ब्रांड एम्बेसडर। ब्रांड एम्बेसडर जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, ब्रांड एम्बेसडर एक व्यक्ति होता है जो किसी विशेष ब्रांड या कंपनी को प्रतिष्ठा और पहचान दिलाने के लिए चुना चुना जाता है। यह व्यक्ति ब्रांड के उद्देश्यों और मूल्य को प्रतिष्ठित करने और उन्हें जनता के सामर्थ्य में लाने का कार्य करता है। तो ब्रांड एम्बेसडर का मतलब चल, पता चला फ्रेंड्स। अब तो क्वेश्चन में पूछा क्या है? क्वेश्चन में पूछा कि हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर को लेज ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो उत्तर है महेंद्र सिंह धोनी। क्या है इसका उत्तर? महेंद्र सिंह धोनी। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है कि हाल ही में भारतीय मूल के किस भारतीय अमेरिकी वैज्ञानिक को अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन द्वारा राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी और नवाचार पदक से सम्मानित किया गया है? राष्ट्रपति यानी कि राष्ट्रपति को संसद सत्र आहूत, सत्रावसान करना एवं लोकसभा को भंग करने की शक्ति भी रखता है। नए राज्यों के निर्माण, राज्य को, राज्य की सीमा में परिवर्तन संबंधित विधेयक, धन विधेयक या संचित निधि से व्यय करने वाला विधेयक एवं।
राज्य हित से जुड़े विधेयकों, विधेयक बिना राष्ट्रपति के पूर्व अनुमति की संसद में प्रस्तुत नहीं होते। क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय मूल के किस भारतीय अमेरिकी वैज्ञानिक को अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन द्वारा राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी और नवाचार पदक से सम्मानित किया गया है? कौन है वे? अशोक गाडगिल। कौन है? अशोक गाडगिल। फ्रेंड्स, वीडियो को साथ के साथ शेयर करते रहेंगे ताकि आप सभी के साथ जो आपके फ्रेंड्स एग्जाम के प्रिपरेशन कर रहे हैं उसे भी इस वीडियो का बेनिफिट मिले। और साथ ही अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आ रही, कोई कंफ्यूजन है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं और हम इसका सॉल्यूशन आपको बताएंगे। एंड और जो हमारी वेबसाइट है, जैसे कि मैं आपको हमेशा बताती हूँ, हमारी वेबसाइट है W W W dot Muft dot Shiksha. इस पर कई स्टूडेंट्स ने विजिट किया है, मैंने देखा है, बट जो इस चैनल पे नया है अभी, जिन्हें नहीं पता वेबसाइट, हमारी वेबसाइट के बारे में, जो इस वेबसाइट में होगा क्या, आप लोग मुफ्त शिक्षा की वेबसाइट है, मुफ्त शिक्षा पे जाकर आप किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आंसर करके वहाँ अपनी प्रिपरेशन तो करेंगे फ्रेंड्स, साथ ही अपने फ्रेंड्स से कंपटीशन करके वहाँ रिवॉर्ड्स पॉइंट्स भी पा सकते हैं। ठीक है, तो चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ज़्यादा देर ना करते हुए। और नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछ लिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछे कि हाल ही में किसने विक्रम वन रॉकेट का अनावरण किया है? किसने किया है? तो उत्तर है स्काई रूट एयर एरोस्पेस ने। किसने किया है? स्काई रूट एरोस्पेस। एरोस्पेस उद्योग, क्या बोला? एरोस्पेस उद्योग उड़ान वाहनों के अनुसंधान, विकास और निर्माण में लगा हुआ है, जिसमें बिना शक्ति वाले ग्लाइडर और सेल प्लेन यानी कि ग्लाइडिंग देखें, चालक रहित हवाई वाहन, हवा से हल्के जहाज, गुब्बारा देखें, हवाई जहाज भारी से अधिक शामिल है। फ्रेंड्स, अब चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछ लिया है फ्रेंड्स? नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है, हाल ही में किसने विश्व कप में सबसे तेज शतक बनाने का रिकॉर्ड बनाया है? तो किस बनाने किसने बनाया रिकॉर्ड? ऑस्ट्रेलिया के ऑलराउंडर ग्लेन मैक्सवेल ने। नाम याद रखेंगे, किसने बनाया? ऑस्ट्रेलिया के ऑलराउंडर ग्लेन मैक्सवेल ने। ठीक है, अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछ लिया गया है फ्रेंड्स? नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है, हाल ही में किस अमेरिकी अभिनेता का इक्यासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है। एक अमेरिका अभिनेता था। अभिनेता क्या होता है फ्रेंड्स? अभिनेता वह पुरस्कार कलाकार है जो एक चलचित्र या नाटक में किसी चरित्र का अभिनय करता है। अभिनेता परिकल्पना एवं दर्शक के बीच माध्यम का काम करता है, जो दी गई भूमिका को मंच, चलचित्र, नाटक, रेडियो द्वारा दर्शक के लिए प्रस्तुत करता है। अभिनय की कला का ज्ञान एवं अभिनेता के भाव स्थितिकरण का सार्थक बनाता है। तो क्वेश्चन में पूछा है कि हाल ही में किसे अमेरिकी अभिनेता का इक्यासी वर्ष की आयु में निधन हो गया? नाम याद रखेंगे, रिचर्ड राउंडट्री। कौन है ये? अमेरिकी अभिनेता रिचर्ड राउंडट्री। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे और नेक्स्ट क्वेश्चन ने हमसे पूछा है, हाल ही में किस देश ने भारत को मुफ्त पर्यटक वीजा प्रदान किया है? तो किस देश ने भारत को मुफ्त वीजा पर्यटक वीजा प्रदान किया? पर्यटक यानी टूरिस्ट, पर्यटक का मतलब यहाँ पे टूरिस्ट से है और टूरिस्ट टूरिस्ट वह व्यक्ति होता है जो आनंद और रुचि के लिए किसी स्थान पर जाता है, खासकर जब वे छुट्टियों पर होते हैं। विभिन्न भाषाएं, संस्कृत, लोक साहित्य, इतिहास, स्थल, घटना इत्यादि के विषय में जानने का सबसे अच्छा मार्ग पर्यटन है। पर्यटन किसी भी देश की रीढ़ की हड्डी होती है जो अर्थव्यवस्था को जीवित रखने में बड़ा योगदान देती है। इसके अलावा करोड़ों लोगों को जीवन यापन करने के लिए रोजगार का साधन भी मुहैया कराती। क्वेश्चन में बस इतना पूछा है कि हाल ही में किस देश ने भारत को मुफ्त पर्यटक वीजा प्रदान किया है? श्रीलंका ने। किसने किया है? श्रीलंका ने। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है फ्रेंड्स, हाल ही में कहाँ में सड़सठवां धम्मचक्र प्रवर्तन दिवस मनाया गया है? अभी धम्मचक्र प्रवर्तन दिवस क्या होता है फ्रेंड्स? इसमें होता क्या है, भारत सरकार की सांस्कृतिक मंत्रालय के तत्वाधान में अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध परिसंघ 3 जुलाई 2023 को राष्ट्रीय संग्रहालय जनपथ नई दिल्ली में धम्मचक्र प्रवर्तन दिवस के रूप में आषाढ़ पूर्णिमा का उत्सव मनाया गया। क्वेश्चन क्या पूछा है कि हाल ही में कहाँ में सड़सठवां धम्मचक्र प्रवर्तन दिवस मनाया गया है? तो उत्तर है नागपुर। उत्तर क्या है इसका? नागपुर।
अब पूछा है, हाल ही में पैरा एशियन गेम्स 2023 में किसने जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीता है? भाला फेंक में स्कोर की गणना करना, भाला द्वारा तय की गई दूरी की गणना करना है। एक बार जब भाला लैंडिंग क्षेत्र के अंदर सबसे पहले पहुंचता है तो पहले थ्रो के मार्क को जज द्वारा एक मार्कर, आमतौर पर एक स्पाइक के साथ चिन्हित किया जाता है। तो क्वेश्चन बस इतना पूछा है कि हाल ही में पैरा एशियन गेम 2023 में किसने जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीता है? सुमित अंतिल ने। किसने जीता है? याद रखेंगे नाम फ्रेंड्स, सुमित अंतिल। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ लिया है कि हाल ही में किस राज्य में चौवनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह का आयोजन 20 से 28 नवंबर तक होगा? तो भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह यानी कि international film festival of India IFFI Asia के सबसे प्रमुख फिल्म समारोह में से है। इस महोत्सव में फिल्म में पेश की गई कहानियों और उससे जुड़े व्यक्तित्व को इस महत्वपूर्ण कार्यक्रम में शामिल किया जा रहा है। तो क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में चौवनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह का आयोजन 20 से 28 नवंबर तक किया जाएगा? तो उत्तर है गोवा। क्या है इसका उत्तर? गोवा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, हाल ही में भारतीय चुनाव आयोग यानी कि ईसीआई ने किस अभिनेता को अपना नेशनल आइकन बनाने का निर्माण किया है? तो अभिनेता वह पुरस्कार कलाकार है जो एक चलचित्र या नाटक में किसी चरित्र का अभिनय करता है। अभिनेता परिकल्पना एवं दर्शक के बीच का माध्यम का काम करता है, जो दी गई भूमिका को किसी मंच द्वारा दर्शक के प्रति प्रस्तुत करता है। अभिनय की कला का ज्ञान एवं अभिनेता के प्रभाव प्रस्तुतिकरण सार्थक बनाता है। क्वेश्चन पूछा है, हाल ही में भारतीय चुनाव आयोग ने किस अभिनेता को अपना नेशनल आइकन बनाया है? राजकुमार राव को। किसे? राजकुमार राव। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है, हाल ही में किस जम्मू कश्मीर पुलिस के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया? महानिदेशक क्या होता है कि पुलिस महानिदेशक यानी कि डायरेक्टर जनरल राज्य के पुलिस बल का मुखिया होता है। एक महानिदेशक या महानिदेशक।
सामान्य निदेशक एक वरिष्ठ कार्यकारी अधिकारी होता है जो अक्सर सरकारी, वैधानिक, गैर सरकारी संगठन, तीसरे क्षेत्र या भीतर मुख्य कार्यकारी अधिकारी होता है, गैर लाभकारी संस्था। तो हाल ही में किसे जम्मू कश्मीर पुलिस के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया? आर सुएन को। कौन है वो? आर सुएन। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, उषा इंटरनेशनल ने अपनी किस अप्लाई अप्लाई सेज को रिलायंस डिजिटल के साथ साझेदारी कर लॉन्च किया है? उत्तर है कियन अप्लायंस। क्या है उत्तर? कियन अप्लायंस रेंज आई सेफ। ठीक है, अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में India एसएमई फोरम और किस बैंक ने एसएमई हंड्रेड अवार्ड्स प्रदान किए हैं? तो उत्तर है एक्सिस बैंक। याद रखेंगे मेरे सभी फ्रेंड्स। अब है गोवा में आयोजित सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों को किस खिलाड़ी ने उत्तर प्रदेश राज्य के लिए पहला स्वर्ण पदक जीता? स्वर्ण पदक क्या होता है? एक पदक है गोल्ड मेडल जो गैर सैन्य क्षेत्र में उच्चतम उपलब्धि के लिए सम्मानित किया जाता है। इसे स्वर्ण पदक इसलिए कहा जाता है क्योंकि उत्पादन के समय इसमें मिश्र धातु या परत के रूप में स्वर्ण का उपयोग किया जाता है। तो उत्तर है इसका वंदना गुप्ता। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन जिसमें पूछा है रिलायंस जियो ने चालू वित्त वर्ष 2023 टू 2024 की सितंबर में समाप्त दूसरी तिमाही में कितने प्रतिशत की दर्शाई है? तो वित्त वर्ष क्या होता है? यानी कि फाइनेंशियल ईयर। भारत का संविधान वित्त वर्ष की अवधि पर मौन है। संविधान का अनुच्छेद तीन सौ सड़सठ केवल इतना कहता है कि वित्त वर्ष का निर्धारण जनरल क्लोज एक्ट अठारह के अनुसार होगा, जबकि इस कानून में लिखा है कि भारत का वित्त वर्ष एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक का होगा। तो जैसे कि अभी वित्त वर्ष के बारे में बताया तो क्वेश्चन में ये पूछा था कि रिलायंस जियो ने चालू वित्त वर्ष 2023 से 2024 की सितंबर में समाप्त दूसरी तिमाही में कितने प्रतिशत की दर्शाई है? तो है उत्तर 12 प्रतिशत। क्या है? 12 परसेंट। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है अपना कि मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी प्रमोद भगत को कितने करोड़ रुपए का नगद पुरस्कार देने की घोषणा की गई है, की है? तो पुरस्कार जिसे कभी-कभी विशेषता भी कहते हैं, एक प्राप्तकर्ता को एक निश्चित क्षेत्र में उत्कृष्टता की मान्यता के प्रतीक के रूप में दिया जाता है। जब एक टोकन, रिबन या पहनने के लिए डिज़ाइन की गई एक कोई अन्य वस्तु होती है तो इसे सजावट के रूप में जाना जाता है। तो मुख्यमंत्री नवीन पट पटनायक ने भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी प्रमोद भगत को कितने करोड़ रुपए का नगद पुरस्कार देने की घोषणा की है? तो याद रखेंगे सभी फ्रेंड्स, इसका उत्तर है दो करोड़। इसी के साथ आज की करंट अफेयर्स की वीडियो यहीं कंप्लीट होती है। वीडियो से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। साथ ही वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और जो हमारी वेबसाइट है W W W dot Muft dot Shiksha पे जाकर आप सभी किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई भी वहाँ प्रिपरेशन तो कर ही सकते हैं, साथ में वहाँ पे आपको रिवॉर्ड्स पॉइंट्स दिए जाएंगे। धन्यवाद।